Hello guys, welcome back to our channel J3 Online classes. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Super MCQ series का session नंबर थर्ड। इसके अंदर हम डिस्कस करने वाले कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस जो आपको आपके आने वाले जेई एग्जाम्स जैसे कि UPPCL AE, RSMSSB JE और DSSSB JE के अंदर काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। अगर ये आपका मेरे साथ फर्स्ट इंटरेक्शन है तो पिछले वीडियोस को आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के केस में जब हम वोल्टेज की वैल्यू को यहाँ पर इंक्रीज करेंगे तो उस केस में कैपेसिटेंस के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको दो बातों से कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकती है। पहला, जो कैपेसिटेंस चार्ज स्टोर करता है वो होता है Q into C V, और दूसरा फॉर्मूला जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के केस में आता है वो निकल कर आता है कैपेसिटेंस का formula epsilon naught A by D. अब यहाँ पर ये जो फॉर्मूला होता है ये होता है कि कितना चार्ज स्टोर कर रहा है कैपेसिटर। तो इसके थ्रू हम यहाँ पर वैल्यूज़ को कंपेयर नहीं कर सकते, यही आपको एग्जाम के अंदर चीज़ कंफ्यूज कर सकती है। तो यही चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। तो यहाँ पर हम कंसिडर करेंगे formula C is equal to epsilon naught A by D, और इसके अंदर वोल्टेज कहीं पर भी नहीं है, यानी कि वोल्टेज के ऊपर कैपेसिटेंस की वैल्यू डिपेंड ही नहीं करती। तो यहाँ पर जो उसका सही आंसर होगा वो होगा C, it remains constant. I hope आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। वैसे कई लोगों को पता होता है पर एग्जाम के टाइम पर आप इसे लेके कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इसे आप कहीं पर नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके ना, moving to the next question. Question के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि इंडक्शन मोटर के अंदर मैग्नेटिक लॉकिंग होती है रोटर और स्टेटर के बीच में, तो उसे कम करने के लिए इनमें से कौन सा मेथड यहाँ पर यूज़ होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो मैग्नेटिक लॉकिंग होती है उसके पीछे पहला कारण होता है लो वोल्टेज का, और दूसरा कारण होता है मैग्नेटिक लॉकिंग का। मैग्नेटिक लॉकिंग का जिसे और एक एक और नाम से जाना जाता है कॉगिंग। तो कॉगिंग के इफेक्ट की वजह से यहाँ पर मोटर स्टार्ट करना बंद कर देती है। तो इसे दूर करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। पहला कि हम रोटर के पोल रोटर के पोल और स्टेटर के पोल इन दोनों को बराबर नहीं रखें, और दूसरा मेथड है कि जो हम रोटर्स यूज़ करते हैं इंडक्शन मोटर के अंदर उनको थोड़ा सा स्क्यूड कर दें। स्क्यूड मतलब उन्हें थोड़ा सा टिल्टेड वे में कर दें, जैसा कि आप इस डायग्राम के अंदर देख सकते हैं। उससे होगा क्या कि मैग्नेटिक लॉकिंग नहीं होगी इंडक्शन मोटर के अंदर, और इसके अलावा उसके अंदर हार्मोनिक्स भी प्रोड्यूस नहीं होंगे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो यहाँ पर होगा स्क्यूड रोटर स्लॉट्स, यानी रोटर स्लॉट्स को हमें स्क्यूड करना पड़ेगा। स्क्यूड मतलब थोड़ा सा टिल्टेड वे में। I hope आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया कि एक सिनुसॉइडल वेव फॉर्म के केस में ratio of average value and RMS value कितना निकल कर आएगा। तो सिनुसॉइडल वेव फॉर्म के बारे में पूछा, यानी कि यहाँ पर एसी वैल्यू की बात हो रही है। एसी वैल्यू के केस में जो एवरेज वैल्यू का फॉर्मूला होता है वो यहाँ पर निकल कर आता है two into I M upon में पाई। वहीं अगर हम बात करें आर एम एस वैल्यू की, तो आर एम एस वैल्यू का जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पर निकल के आता है I am upon में रूट टू। और हमसे पूछा क्या है यहाँ पर, हमसे पूछा है ratio of average value upon में आर एम एस वैल्यू, यानी कि इन दोनों वैल्यूज़ को हमें यहाँ पर डिवाइड करना है। तो यहाँ पर हम एवरेज वैल्यू को लिखेंगे two into I M upon में पाई, और आर एम एस वैल्यू को उसके नीचे लिख देंगे I am upon में रूट टू। और जब हम इन दोनों को यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो हमारा जो लास्ट में आंसर निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा टू रूट टू अपॉन में पाई। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा वो होगा D two root two upon में पाई। आई होप आप सभी को यहाँ पर ये चीज़ समझ में आई होगी। इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि एक वोल्टमीटर की हमें निकालनी है सेंसिटिविटी, जब हमें उसकी रेंज पता हो जीरो से पाँच मिली एम्पियर, यानी कि इसकी जो, इसका जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट है वो है मैक्सिमम करंट पाँच एम्पियर। तो यहाँ पर जो सेंसिटिविटी का फॉर्मूला होता है वो निकल कर आता है वन अपॉन में I F S D. F S D मतलब फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट। तो यहाँ पर वन अपॉन में फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट कितना आएगा जब वो उसकी मैक्सिमम वैल्यू पर पहुँच जाए, वो यहाँ पर निकल कर आएगा फाइव मिली एम्पियर। तो हम यहाँ पर I F S D की जगह लिख देंगे फाइव मिली एम्पियर, मिली की जगह हम यहाँ पर लिखेंगे ten raised to power minus three. जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आंसर निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा टू हंड्रेड ओम पर वोल्ट। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक ध्यान रखने वाली चीज़ ये है कि जो सेंसिटिविटी की यूनिट होती है वो होती है ओम पर वोल्ट। ऐसे कुछ क्वेश्चंस भी आपसे एग्जाम के अंदर पुटअप हो सकते हैं, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा वो होगा A two hundred ohm per volt. I hope ये सभी को समझ में आया होगा। Okay, now moving to the next. इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर बोला गया है कि एक थ्री यूनिट इंसुलेटर स्ट्रिंग है, उसकी जो लोएस्ट यूनिट है उसका वोल्टेज हमें यहाँ पर गिवन है सेवनटीन पॉइंट फाइव किलो वोल्ट, और जो स्ट्रिंग की एफिशिएंसी है वो हमें यहाँ पर गिवन है eighty four point two eight percent. तो हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि total voltage across the string कितना होगा। तो इसके लिए आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए स्ट्रिंग एफिशिएंसी का। तो स्ट्रिंग एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वो होता है S is equals to V, यानी टोटल वोल्टेज अपॉन में एन, नंबर ऑफ डिस्क कितनी है उस इंसुलेटर के अंदर, into V N. V N यानी कि लोएस्ट जो डिस्क है, जितनी भी डिस्क लगी हुई हैं, तो जो लोएस्ट डिस्क है उसका कितना यहाँ पर वोल्टेज है, वो चीज़ होगी यहाँ पर वी एन। तो टोटल वोल्टेज जो यहाँ पर निकल कर आएगा वो तो हमें यहाँ पर निकालना है, क्योंकि वही चीज़ हमसे यहाँ पर पूछी गई है। और नीचे हम नंबर ऑफ डिस्क लिख देते हैं, तो नंबर ऑफ डिस्क यहाँ पर कितनी गिवन है, थ्री यूनिट्स, जैसा कि क्वेश्चन के अंदर गिवन था, तो हम यहाँ पर लिख देंगे थ्री। वी एन यानी कि लोएस्ट यूनिट के अंदर कितना वोल्टेज था, तो वो यहाँ पर जैसा कि हमें गिवन है seventeen point five kilo volt, तो यहाँ पर लिख देंगे हम seventeen point five into ten raised to power three. और स्ट्रिंग एफिशिएंसी हमें गिवन थी एट्टी फोर पॉइंट टू एट, इसे हम यहाँ पर लिख सकते हैं eighty four point two eight percent. अब जब हम इसे सॉल्व करेंगे वी के लिए, तो यहाँ पर जो हमारा आंसर निकल कर आएगा four forty two point five kilo volt. तो इसका जो सही आंसर होगा वो यहाँ पर होगा A four forty two point five kilo volt. I hope ये सभी को समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो उसे आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Okay, now moving to the next question. इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि एक सैलिएंट पोल सिंक्रोनस मोटर अगर नो लोड पे रन करती है एंड उस केस में अगर हम फील्ड करंट की वैल्यू को जीरो कर दें यानी स्विच ऑफ कर दें तो मोटर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो जो सैलिएंट पोल मोटर होती है उसकी कुछ कंस्ट्रक्शन कुछ इस टाइप का होता है रोटर का। यहाँ पर जो इसकी एक्सिस होती है वो कहलाती है डायरेक्ट एक्सिस, और जो ये वाली एक्सिस होती है ये यहाँ पर कहलाती है क्वाड्रेचर एक्सिस, जिसे यहाँ पर मैं क्यू एक्सिस भी बोल देता हूँ। अब इसके अंदर होता क्या है कि डायरेक्ट एक्सिस के केस में जो रिलक्टेंस होता है, रिलक्टेंस जैसा कि इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर रेजिस्टेंस होता है, कुछ इसी टाइप से मैग्नेटिक सर्किट्स के अंदर रिलक्टेंस होता है। डायरेक्ट एक्सिस के अलोंग यहाँ पर रिलक्टेंस जो होता है वो बहुत कम होता है, क्योंकि यहाँ पर एयर गैप ही बहुत कम है। जबकि अगर हम क्वाड्रेचर एक्सिस की बात करें तो यहाँ पर एयर गैप बहुत ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर जो इसका जो रिलक्टेंस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो इसी रिलक्टेंस के अंदर डिफरेंस होने की वजह से यहाँ पर एक पावर प्रोड्यूस होती है जिसे कहा जाता है रिलक्टेंस पावर। रिलक्टेंस पावर। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन के अंदर बोला गया है कि जब हम सिंक्रोनस मोटर के अंदर फील्ड करंट की वैल्यू को ऑफ कर दें तो उस केस में मोटर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो होगा क्या, जब भी हम फील्ड करंट की वैल्यू को यहाँ पर ज़ीरो करेंगे तो उस केस के अंदर यहाँ पर ईएमएफ की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, और जब ईएमएफ की वैल्यू यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगी तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर ये प्रोड्यूस कर रहा होगा ईएम पावर, वो भी यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगी। पर इस पावर तो ये पावर तो यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगी, पर जो रिलक्टेंस पावर जो भी मैंने आपको पहले समझाई है, ये पावर यहाँ पर ज़ीरो नहीं होगी और इसकी वजह से मोटर रन करेगी। और ये पावर इतनी होगी कि, कि इसे नेगलेक्ट भी नहीं किया जा सकता इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर के कंपैरिजन में। तो इसलिए यहाँ पर मोटर रन करती रहेगी जितनी स्पीड पर वो पहले चलती थी, यानी कि सिंक्रोनस स्पीड पर ही वो रन करेगी। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो होगा B, continue to run at a synchronous speed. I hope आपको सभी को ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर समझ में आया होगा। और इसी तरीके से मैंने पिछले वीडियोस में भी क्वेश्चंस के थ्रू काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर करे हैं। अगर आपने नहीं देखे तो उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और कुछ इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको आपके आने वाले जेई एग्जाम्स के अंदर देखने को मिलेंगे, तो आप बिना टेंशन के बस ये सीरीज़ को देखते जाइए, तो आपको आने वाले टाइम के अंदर बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचाने वाली है ये series. Okay, now moving to the next question. इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर बोला गया है कि सिंक्रोनस मोटर के केस में रोटर पोल और स्टेटर पोल के बीच में जो एंगल बनता है उसे किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो होगा टॉर्क एंगल। और टॉर्क एंगल किन दो चीज़ों के बीच का एंगल होता है? ये वो एंगल होता है जिससे कि रोटर पीछे रह जाता है, जिससे कि रोटर पीछे रह जाता है रिवॉल्विंग फील्ड से। और ये रिवॉल्विंग फील्ड किसकी वजह से प्रोड्यूस होती है? ये प्रोड्यूस होती है आर्मेचर करंट की वजह से। तो आई होप ये सभी को समझ में आया होगा यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमें यहाँ पर बोला गया है कि एक कॉइल जिसका रिलक्टेंस है two into ten to power six ampere turns per weber, और इसे जब हम रखते हैं मैग्नेटिक फील्ड के अंदर तो ये एक्सपीरियंस करता है एम एम एफ ढाई सौ एम्पियर टर्न्स का, और हमसे यहाँ पर पूछी गई है वैल्यू फ्लक्स की। तो अब इसके लिए हमें कुछ बेसिक्स फॉर्मूले पता होने चाहिए, जैसे कि रिलक्टेंस का जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पर होता है एम एम एफ अपॉन में फ्लक्स।
और जो एम एम एफ का फॉर्मूला होता है वो होता है एन आई और फ्लक्स को हम लिखते हैं फाई। तो यहाँ पर हमें करना क्या है कि हमसे पूछी है वैल्यू टोटल फ्लक्स की, तो फ्लक्स को हम इस साइड ले आते हैं और यहाँ पर एम एम एफ से डिवाइड हो जाएगा रिलक्टेंस। अब एम एम एफ की वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है 250 एम्पियर टर्न्स, तो हम यहाँ पर लिख देंगे 250। नीचे हमें यहाँ पर रिलक्टेंस की वैल्यू लिखनी है जो हमें यहाँ पर गिवन है two into ten raised to power six. तो इसे हम यहाँ पर एज इट इज़ लिख देंगे और जब हम इस वैल्यू को यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो हमारा हमारा जो आंसर निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा 125 म्यू वेबर। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो होगा A 125 mu weber. I hope आप सभी को ये न्यूमेरिकल यहाँ पर समझ में आया होगा। इसी टाइप के कुछ छोटे छोटे न्यूमेरिकल आपको आने वाले एग्जाम्स यानी D S S B J E, mainly D S S B J E के अंदर देखने को मिल सकते हैं। Okay now moving to the next question. इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर हॉल इफेक्ट के ऊपर बेस्ड है। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो होगा डी फ्लक्स मीटर। अब फ्लक्स मीटर यहाँ पर होता क्या है कि जैसा कि आप फिगर के अंदर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का होता है यहाँ पर फ्लक्स मीटर। ये एक बॉलिस्टिक गैल्वेनोमीटर टाइप का मीटर होता है जिसके अंदर जिसका जो कंट्रोल टॉर्क होता है यानी कंट्रोलिंग टॉर्क जो होता है जिसका वो होता है बहुत कम। और इसके अलावा जो इसके अंदर डैम्पिंग यूज़ होती है वो यहाँ पर यूज़ होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टाइप, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टाइप, और ये डैम्पिंग होती है बहुत ज़्यादा हाई। तो आपको इसके रिगार्डिंग यहाँ पर ये दो चीज़ याद रखनी है। इसके अलावा आप एक चीज़ और याद रख सकते हैं यहाँ पर कि इसके अंदर कोई भी कंट्रोल स्प्रिंग्स यूज़ नहीं होती, इसी के कारण ही इसका जो कंट्रोलिंग टॉर्क होता है वो थोड़ा कम होता है। तो इसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पर तीन बातें यहाँ पर याद रखनी है। Okay now moving to the next question. इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर बोला गया है कि इस वोल्टेज फेजर की वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है टेन एंगल फिफ्टीन डिग्री और करंट की वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है two angle minus forty five degree. हमसे यहाँ पर पूछी गई है रिएक्टिव पावर की वैल्यू। तो जब भी अगर हमें ऐसे वोल्टेज और करंट की वैल्यू गिवन हो तो रिएक्टिव पावर यानी कि Q की वैल्यू निकालने के लिए हमें यहाँ पर फॉर्मूला होता है वो होता है वी आई साइन फाई। और यहाँ पर V और I क्या है, ये मैग्नीट्यूड है वोल्टेज और करंट के। तो यहाँ पर जो हमें V की वैल्यू गिवन थी वो तो गिवन थी टेन एंगल ऑफ फिफ्टीन और जो I की वैल्यू गिवन थी वो यहाँ पर हमें गिवन थी two angle of minus forty five. तो यहाँ पर जो V और I है ये इसके मैग्नीट्यूड है, यानी कि V के केस में मैग्नीट्यूड हो जाएगा टेन और I के केस में हो जाएगा टू, तो वो एज इट इज़ यहाँ पर V और I की जगह आ जाएगा। अब बात आती है यहाँ पर हमें निकालना है फाई की वैल्यू। फाई की वैल्यू क्या होती है, ये होता है phase difference between voltage and current. तो ये यहाँ पर कैसे निकल के आएगा, वोल्टेज का हमें एंगल लिखना पड़ेगा यहाँ पर ये, और माइनस में करना पड़ेगा करंट का जो एंगल दे रखा है। तो करंट का एंगल हमें दे रखा है माइनस फोर्टी फाइव, उसको एज इट इज़ लिख देते हैं। अब जब हम इसका आंसर निकालेंगे तो ये निकल कर आएगा यहाँ पर सिक्सटी डिग्री। अब इस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू हमें यहाँ पर पुट करनी है, तो हमें हमारे पास यहाँ यहाँ पूरा डेटा है वो एज इट इज़ हमें पुट करना है। वी की यहाँ पर मैग्नीट्यूड वैल्यू आएगी तो वो आएगी टेन, आई की जो मैग्नीट्यूड वैल्यू है वो हमें गिवन है टू और यहाँ पर आ जाएगा साइन सिक्सटी डिग्री। तो जब हम इसे आगे सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आंसर निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा seventeen point three two V A R. तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा A seventeen point three two V A R. I hope आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर बोला गया है कि इंसुलेशन रेजिस्टेंस एक पाँच किलोमीटर लॉन्ग केबल का हमें यहाँ पर गिवन है एक मेगा ओम। अब हमसे पूछा गया है कि 25 किलोमीटर की लाइन के लिए कितना होगा। तो यहाँ पर जो इंसुलेशन रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है, इलेबोरेट करके अगर आपको मैं बताऊँ तो वो होगा rho two pi L into log of R two upon में आर वन, कुछ इस टाइप का यहाँ पर फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पर देखने वाली जो मेन चीज़ है वो यहाँ पर ये है कि इंसुलेशन रेजिस्टेंस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल चलता है लेंथ ऑफ द केबल के। क्वेश्चन के अंदर हमें यहाँ पर कुछ डेटा गिवन है कि जब उसकी लेंथ थी फाइव किलोमीटर तो उसका जो रेजिस्टेंस गिवन था वो गिवन था वन मेगा ओम, यानी one into ten to power six ohm. अब हमसे पूछा गया है कि जब हम उसकी लेंथ को ट्वेंटी फाइव कर देंगे तो उस केस के अंदर यहाँ पर रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी निकल कर आएगी। तो इसके लिए हम हमारे पास अब रिलेशन तो यहाँ पर गिवन है ही, तो इसके थ्रू हम यहाँ पर दो इक्वेशंस बना लेंगे और उन दो इक्वेशंस को जब हम यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो उसे हम यहाँ पर लिख सकते हैं आर टू अपॉन में आर वन, और ये यहाँ पर अपोजिट हो जाएगा क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ पर आ जाएगा एल वन और यहाँ पर आ जाएगा एल टू। अब हमें कैलकुलेट क्या करनी है, are to की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो हम आर वन को इस साइड ले जाएंगे, आर वन को हम इस साइड में यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर अब सिंपली हमें वैल्यूज़ पुट करनी है। एल वन की वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है फाइव, एल टू की वैल्यू गिवन है ट्वेंटी फाइव और आर वन की जो वैल्यू गिवन थी वो हमें गिवन थी एक मेगा ओम। यहाँ पर हम लिख देंगे one into ten to power six और जब इस वैल्यू को हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास निकल के आएगी फाइव से यहाँ पर ये फाइव टाइम्स चल जाएगा और यहाँ पर निकल के आएगी point two into ten to power six ohm. तो टेन टू पावर सिक्स को हम मेगा ओम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा C, point two mega ohm. I hope आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिल रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ऐसे इंकरेज करने के लिए हमें। Okay now moving to the next question. इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर बोला गया है कि 400 वोल्ट 50 हर्ट्ज पर इंडक्शन मोटर वर्क कर रही है जिसके अंदर छः पोल्स हैं और वो रन कर रही है nine hundred sixty R P M के ऊपर। तो हमें इस टाइम पर निकालनी है उसकी स्लिप की वैल्यू। तो यहाँ पर हमें जो डेटा गिवन है पहले हम उसे लिख लेते हैं, इससे क्या हमें आसानी हो जाएगी क्वेश्चन सॉल्व करने के अंदर। तो पोल हमें यहाँ पर गिवन है सिक्स और फ्रीक्वेंसी हमें यहाँ पर गिवन है फिफ्टी हर्ट्स। इसके अलावा हमें एक डेटा और गिवन है वो है एन आर, ये रोटर की स्पीड गिवन है हमें जिस पे वो रन कर रहा है। स्लिप का फॉर्मूला यहाँ पर निकल कर आता है slip speed, slip speed upon में रोटर स्पीड, रोटर स्पीड।
अब यहाँ पर जो स्लिप स्पीड होगी वो निकल कर आएगी N S minus N R, और जो रोटर स्पीड होगी उसे हम लिख सकते हैं एन आर। तो हमारे पास अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि हमें एन एस कैलकुलेट करना है, और एन एस क्या होती है, वो यहाँ पर होगी सिंक्रोनस स्पीड। तो एन एस का फॉर्मूला वैसे तो आप सभी लोगों को पता होगा यहाँ पर, तो एन एस का फॉर्मूला होता है वो होता है one twenty into F upon में पी। तो वन ट्वेंटी हमें एज इट इज़ लिखना है। फ्रीक्वेंसी की वैल्यू जैसा कि अभी मैंने नोट करी थी वो आएगी फिफ्टी, और क्वेश्चन के अंदर पोल की वैल्यू गिवन थी सिक्स। तो एन एस की वैल्यू यहाँ पर निकल कर आ जाएगी यहाँ पर थाउजेंड आर पी एम। तो अब हमारे पास एन एस की वैल्यू भी है, एन आर की वैल्यू हमें क्वेश्चन के अंदर गिवन थी, तो हमें सिर्फ यहाँ पर वैल्यू पुट अप करनी है। तो एन एस की वैल्यू यहाँ पर निकल कर आएगी थाउजेंड, एन आर की वैल्यू हो जाएगी नाइन सिक्सटी, और नीचे हम लिख देंगे नाइन सिक्सटी। जब इस वैल्यू को हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आंसर निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर, यानी कि फोर परसेंट। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ए फोर परसेंट। आई होप आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर बोला गया है कि एक सिंगल फेज ऑटो ट्रांसफार्मर है जिसका हमें ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो गिवन है two hundred by one twenty five, और वो डिलीवर कर रहा है फोर्टी के वी की पावर, कितने पावर फैक्टर के ऊपर, पॉइंट एट के ऊपर। अब हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि अगर हम उसके लीकेज रिएक्टेंस और मैग्नेटाइजिंग करंट को नेग्लेक्ट कर दें तो, तो उस केस के अंदर लोडिंग कंडीशन के ऊपर वो कितना के वी यहाँ पर ट्रांसफॉर्म करेगा, यानी कितना कितनी पावर यहाँ पर वो ट्रांसफॉर्म करेगा। तो इसका जो फॉर्मूला निकल कर आएगा ट्रांसफॉर्म के वी ए का, ट्रांसफॉर्म के वी ए का जो यहाँ पर फॉर्मूला निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा one minus K multiply by rating of rating of auto transformer auto transformer. तो यहाँ पर जो के है ये है ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो, और ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो यहाँ पर निकल कर आएगा फॉर्मूले से, और वो होगा we two upon में वी वन से। यहाँ पर we to given है वन ट्वेंटी फाइव और वी वन गिवन है टू हंड्रेड, तो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो यहाँ पर निकल कर आएगा पॉइंट सिक्स टू फाइव। तो हम एज इट इज़ यहाँ पर इसके अंदर वैल्यू पुट कर देंगे one minus point six two five into rating of auto transformer. तो रेटिंग ऑफ ऑटो ट्रांसफार्मर हमें यहाँ पर जैसा कि गिवन था फोर्टी के वी है, तो हम यहाँ पर पुट कर देंगे फोर्टी के वी है। तो इसका जो आंसर निकल कर आएगा वो यहाँ पर निकल कर आएगा फिफ्टीन के वी है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ए फिफ्टीन। आई होप आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। अगर फिर भी अगर आपका कोई डाउट हो तो उसे आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। Okay now moving to the next के अंदर हमें यहाँ पर रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी गिवन है एक बैंड पास फिल्टर की, और वो गिवन है ट्वेंटी किलो हर्ट्स।
इस क्वेश्चन के
यहाँ पर हमें बैंडविड्थ गिवन है टू किलो हर्ट्स। तो हमसे यहाँ पर पूछी गई है अपर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो जैसा कि आप डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कुछ इस टाइप की होती है, आ, कुछ इस टाइप का डायग्राम होता है रेजोनेंट के केस में। यहाँ पर जो एफ वन है वो यहाँ पर है लोअर फ्रीक्वेंसी और जो एफ टू है वो है अपर फ्रीक्वेंसी। तो लोअर फ्रीक्वेंसी का जो यहाँ पर फॉर्मूला निकल कर आता है वो निकल कर आता है resonant frequency minus bandwidth by two, जबकि जो अपर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है उसका जो फॉर्मूला निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा resonant frequency plus bandwidth by two. तो हमसे यहाँ पर पूछी गई है अपर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, उसे हम उसे हम इस फॉर्मूले के अंदर यहाँ पर पुट कर देंगे। तो जैसा कि जैसा कि हमें क्वेश्चन के अंदर डेटा गिवन था कि रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी हमें गिवन थी ट्वेंटी किलो हर्ट्स, बैंडविड्थ वो हमें गिवन थी टू किलो हर्ट्स, तो हम यहाँ पर लिख देंगे इसे टू किलो हर्ट्स। अब यहाँ पर एज इट इज़ हमें यहाँ पर फॉर्मूला पुट करना है, तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला निकल कर आएगा ट्वेंटी किलो हर्ट्स प्लस और बैंडविड्थ की जगह हम रखेंगे two kilo hertz divide by two. और जब इस वैल्यू को हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी तो यहाँ पर एज इट इज़ हो जाएगा और ये कट के यहाँ से वन आ जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो निकल कर आएगा D twenty one kilo hertz. I hope आप सभी को ये न्यूमेरिकल यहाँ पर समझ में आया होगा। कुछ इसी टाइप के न्यूमेरिकल्स आपको आने वाले जेई एग्जाम्स के अंदर देखने को मिल सकते हैं। जो मैंने आर एस सी बी की सीरीज़ कराई थी उसके अंदर भी काफ़ी क्वेश्चंस पुटअप हुए थे आपके इस एग्जाम के अंदर सीधे, तो इस सीरीज़ के थ्रू भी काफ़ी क्वेश्चंस आने की यहाँ पर संभावना है। तो इस सीरीज़ को अपना ऐसे ही प्यार देते रहिएगा और नॉलेज को गेन करते रहिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमें यहाँ पर बोला गया है कि डायलैक्ट्रिक के केस में पावर लॉस ओमेगा की कौन सी वैल्यू के प्रोपोर्शनल चलता है यहाँ पर। तो पावर लॉस का जो फॉर्मूला होता है डायलैक्ट्रिक के केस में वो होता है V square omega C tan del. तो यहाँ पर जो पावर लॉस का फॉर्मूला है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल चल रहा है ओमेगा के, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा ए ओमेगा। आई होप आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया कि ट्रांसफार्मर के केस में जो नो लोड करंट होता है वो सप्लाई वोल्टेज से कितना यहाँ पर लैग करता है। तो जैसा कि आप डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का डायग्राम बनता है, फेजर डायग्राम बनता है ट्रांसफार्मर के केस के अंदर नो लोड का। यहाँ पर जो नो लोड करंट होता है वो खुद यहाँ पर दो हिस्सों में डिवाइड हो जाता है, एक आई म्यू और एक आई डब्ल्यू। यहाँ पर जो आई म्यू करंट है वो है यहाँ पर magnetising value of current, magnetising value of current, और जो I W है वो यहाँ पर वर्किंग कंपोनेंट है करंट का, वर्किंग कंपोनेंट है यहाँ पर करंट का। ये कुछ प्रैक्टिकल टाइप का क्वेश्चन है, इसका डेटा आपको यहाँ पर याद रखना पड़ेगा। तो नो लोड के केस में no load current supply voltage से लगभग पिचहत्तर डिग्री तक पीछे चलता है, तो इसलिए जो इसका सही आंसर होगा वो होगा D. Okay, now moving to the next question. इस क्वेश्चन के अंदर हमें यहाँ पर बोला गया है कि एक एमीटर की रेंज बढ़ानी है हमें, कितने से कितना, ढाई एम्पियर से पच्चीस एम्पियर का उसे यहाँ पर बनाना है। और उस केस के अंदर एमीटर का जो रेजिस्टेंस है वो गिवन है पॉइंट जीरो नाइन ओम। तो यहाँ पर मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे मान लीजिए ये एमीटर का रेजिस्टेंस गिवन है यहाँ पर, पॉइंट ज़ीरो नाइन ओम। अब हमें करना क्या है, इसकी रेंज बढ़ानी है टू पॉइंट फाइव एम्पियर करंट। अब हमें इसको एक्सटेंड करके लेके जाना है ट्वेंटी फाइव एम्पियर्स तक। तो उसके लिए हमें यहाँ पर शंट के अंदर रेजिस्टेंस लगाना होगा। अब जो वो शंट के अंदर रेजिस्टेंस लगाना है उसी की वैल्यू हमें यहाँ पर निकालनी है, और, और जो हमें एक्सटेंड करना है इसे वो निकलना है ट्वेंटी फाइव एम्पियर्स तक। तो इसका कुछ ए, इसका एक फॉर्मूला होता है, वो यहाँ पर निकल कर आता है R S H is equals to R M upon में एम माइनस वन। तो यहाँ पर जो एम है वो यहाँ पर होगा I full scale deflection current upon में मीटर करंट। तो फुल स्केल डिफ्लेक्शन जो हमें लेकर जाना है वो लेकर जाना है ट्वेंटी फाइव एम्पियर्स तक, और जो मीटर करंट था वो था ट्वेंटी फाइव एम्पियर। तो यहाँ पर जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो एम की वैल्यू यहाँ पर निकल कर आएगी टेन। तो अब इसको हम यहाँ पर फॉर्मूले के अंदर पुट कर देते हैं। तो मीटर के रेजिस्टेंस की जो वैल्यू गिवन थी हमें वो यहाँ पर गिवन थी पॉइंट ज़ीरो नाइन ओम, तो हम यहाँ पर लिख देंगे पॉइंट ज़ीरो नाइन। एम की वैल्यू जैसे कि अभी आपने यहाँ पर कैलकुलेट कर ही लिए तो वो निकल लिख देंगे यहाँ पर टेन माइनस वन। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे यहाँ पर तो ये निकल कर आएगा पॉइंट ज़ीरो वन ओम। तो यहाँ पर जो उसका सही आंसर होगा वो होगा A point zero one ohm. I hope आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपका कोई डाउट हो तो उसे आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। इस क्वेश्चन के अंदर हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सिमेट्रिकल टाइप ऑफ फॉल्ट है। तो यहाँ पर दो टाइप के फॉल्ट होते हैं, पहला होता है सिमेट्रिकल टाइप और दूसरा होता है अनसिमेट्रिकल टाइप। अनसिमेट्रिकल टाइप के अंदर होता क्या है कि फॉल्ट आने के बाद में जो करंट का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो अनइक्वल हो जाता है। इसी के साथ जो फेज शिफ्ट होती है, फेज शिफ्ट वो भी यहाँ पर अनइक्वल हो जाती है, जबकि सिमेट्रिकल के केस में ये दोनों चीज़ें यहाँ पर इक्वल रहती हैं तीनों फेज़ के अंदर। तो यहाँ पर जो अनसिमेट्रिकल टाइप के एग्जांपल्स होते हैं वो होते हैं L G fault, line to line fault और double line to ground fault. जबकि सिमेट्रिकल के केस में एक ही आता है और वो यहाँ पर होता है ट्रिपल एल जी फॉल्ट। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो होगा B triple L G fault. I hope आप सभी को ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी। और ये क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो के लास्ट में पूछा था। इसके अंदर यहाँ पर पूछा गया है कि बॉयलर, सुपर हीटर, इकोनोमाइजर और एयर प्रीहीटर ये चारों कौन सी यूनिट के अंदर यहाँ पर यूज़ होते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा स्टीम जनरेटिंग यूनिट। और ये रहा आपके लिए आज का क्वेश्चन। इसके अंदर यहाँ पर पूछा गया है कि मैक्सवेल ब्रिज इनमें से किस चीज़ को मेज़र करने के लिए यहाँ पर काम आता है। इसका आंसर आपको करना है कमेंट। अगर आप भी अपना नेम फीचर करवाना चाहते हैं नेक्स्ट session के अंदर तो आपको इसका आंसर देना होगा कमेंट बॉक्स में। और इसी तरीके से नॉलेज गेन करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा हमें ऐसे इंकरेज करने के लिए आगे वीडियोस बनाने के लिए। Thank you for listening.